वो भाई आज क्या ये निकल रहा है हेलो डीर कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बड़िया होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे गाइस साम के बजरे हैं 5 और मैं अपने घर पर हूँ आप देख सकते हैं ये नया वाला घर और इधर साइट ये धान और साम का टाइम हो चुका है गाईज मैं सोचा कि आप लोग के लिए ब्लॉग बना दू तो इस तरफ ये पत्थर की ये बॉंडरी है और इधर ये नाद बगेरा है जो की भैस की नाद है यहाँ पे तो बॉंडरी के पीछे और इधर गाईज ये जो आपको बताया था कि मेरे घर का पोर्च उठ रहा है तो पोर्च का पुड़ा यहाँ पे आज बीम पड़ गया है फैनली और बीम पड़ गया है और कल क्या होगा कि ये बीम के जो आजु बाजु ये फिलर है इसका भी कल मतलब की इसको भी भरा जाएगा तो आज का काम यही हुआ है कि हमारे जो फोर्च का बीम है वो अच्छे तरीके से आज भर गया है इक दम मस्त दिख रहा है देख सकते हैं इस तरह से कुछ अच्छा एक दम भरा हुआ दिखा है और निलेस यादव जो की जाते हुए पता नहीं कहा जारे खेत में और इधर गाईज यह आज पता नहीं बहुत सारी पक्हियारियां यहां पे नीचे से निकल रही है और नीचे से निकल के आप देख सकते हैं इधर बहुत सारी यहां पे फ्यारियां आज निकली है और इधर आज चारो तरफ ये बातावरण में उड़ रही है और यहाँ पे साम का टाइम हो चुका है ये मेरे दादा और दादी इस कैसा रहा ये बीम आप लोग कमेंट करके जरू बताएं और मेरा पोर्च कैसे लग रहा है आप लोगों को ये भी कमेंट करके बताएं तो आज का ब्लोग यहीं फे खत्मा करते हैं मिलते हैं अगले ब्लोग में तब तक कि लिए बाइवाए